वर्निवे शर्मनिय दर्शनम अंदहा सरुचिरान नाम भुजम पूजितम सुर्नरो तमेर्मुदा धर्मनन्दनमहं विचिंतै धर्मनन्दनमहं विचिंतै स्रिगनश्याम महराजनी जै सद्गुरु निस्कुडानन्द स्वामी भक्ता चिंतामनना एक्सोट्था इसमा प्रक्रणमा लखे छे देश देसना दासना लखिया गामने नाम हवे लखवा परचा मारा हैया मा घनिहाम प्रभूतिया प्रभूताईनी आस्चर्यन मडे काई पुरण काम पुर्षोतम सर्वे सामर्थी जे माई तेह प्रभुजी प्रकटी कर्या बहु बहु काज लोकिक मा अलोकिक लिला देखाडी महाराज समया सदावरत माही अखुट रहाजे अन्न महारुद्र अतिरुद्र आपे कर्या विष्णु जगन तेह माही तल भारनी वडी नावी खर्चता खोट विनानाने जग जाने विप्रजमाड्या कोट निश्कुडानन स्वामी 117 प्रक्रन सुधी आगड महाराजना चरित्रो अने चरित्रो पछी देश देश ना हरी भक्तो ना संतो ना हरी भक्तो ना बताईना नाम लख्या ये गामना नाम अने हरी भक्तो ना नाम ये बदू लखिन पछी स्वामी आवे केचे आवे मारे परचा लखवानी मारा रदेनिंदर इच्छा चे ये बदाः परचा जे महराद ना छे ने उन लखो छो पण स्वामे यहां कहे छे कि जया पुरुना पुरसोतम नाराइन स्वायम बीराजमान होई जया बगवान स्वायम होई त्यां येमना बगवान पनानी कहता दिवीया आस्चेर्यानी काई कमी ना होई करांगे भगवान नी अंदर एटली बदी सामर्थी छे धारे तेम करे स्वामी केछे कि महराज इवा पुर्ण पुर्सोतम प्रक्टी ने बहु बहु बदाई जुदा जुदा कार्यों करे लोकिक मा घनी बदी अलोकिक लिला बतावी गना मुटा मुटा समया करया सदावरतों करया कोई जिग्या क्यारे अनाज पानी काई खुटियों नहीं वगर पैसे वगर तैयार ये अनेक मुटा यगनों तो करया पन हज्जारों ब्रह्मानों ने जमाड़या यमने दक्सिनाओ पनापी अब बधुई लोकिक लिलानु हतूँ पन स्वामी के चे क मारे इवा बदा परचाओ नथी लखवा यह बदा परचा ओ न थी केवा यह बदा तो वच्चे केवा से तियां कईदेश पन महारे तो बीजा परचा केवा छे कारण के स्वामी ने यहां महाराद नो अवतारी पनो बतावू छे आवा बीजा परचा तो बीजा आउतारों ने अंदर पन कदा जोवा मड़े के कोई जग्याए जम्वानों खुटिव ना होई के कोई जग्याए पैसा नी जरू है तिया पैसा खुटिया ना होई वस्तर नी जरू है तिया वस्तर ना खुटिया होई आवा बधाई बीजा परचाओ तो बीजा बधाई आउतारों जे आरे जारे पुर्थियू पर प्रगट थेा त्यारे एमना चरित्रों नें दरेवावा परचाओ जुवा मड़े पन निस्कुडान स्वामिने तो महराज जे सर्वा आउतार ना आउतारी छे जे पूर्णा पूर्सोतम छे एमना परचाओ के वाचाओ ने तले एमना परचाओ पन एवाज होई के जे बीजा उतारों थी जुद्या पड़ता होई तेहवीना जे परचा अन्या कहू सांबढ जो सहुजन प्रथम परवत भाई निवात कहू वर्ण वितेह विख्यात कन बीकूड मा कारण रूप अति उत्तम भक्त अनूप स्वामि रामानंद जीने मडी जेनी देह दशातेह तडी पच्छी स्वामी सहजानंद जेह पूरण ब्रह्म प्रगट्यातेह तेप्रभू प्रगटानी मुरती तेथी न रहेती वेगड़ी व्रूती यहां स्वामी परवत भाई नी वाद करे छे के परवत भाई किवा हतेह नी परसम तो वाद करे छे यहमना परचो जे थाए यह तो स्वामी पच्छी के छे पन यहमनी स्थीती नी वाद करे छे स्वामे यहां लखे चे के परवद भाई के जे कनभी कूड नी अंदर एक मोकत हो ए रूपे प्रगड थायाता अक्सर धामा थी जावेयाता अपन आ लोक नी अंदर आपने बद्धाये ने घनु बदू सिखवाड़े यहुए अमनू जीवन अतु सौथी पहला तो यहां रामानन स्वामे ने मड़या अने रामानन स्वामे ने सद्गूरु तरिके स्विकार्या अने सद्गुरु निंदर एवी जबरी निष्ठा राखी एवो भग्वद भाव राख्यो के एना कारण एमनी देह दसा रामानन स्वामीनी कृपाथी टड़ी गई आपना सस्संग मा घनिबदी वातो छे पर्वदबाय अने मुक्तानन स्वामी बन्यने एवी जबरी गुरु निष्ठा हती आमतो रामानन स्वामीना समयमा जे टलो सस्संग हतो बद्धाज भग्तो संतो बद्धाई रामानन स्वामीने जब्गवान मानेने बजता रामानन स्वामी क्रश्न भगवान ने इस्ट देव मानता पन बदोई जे सत्संग अतो बदोई जे रामानन स्वामी उसी क्रश्ननु बजन करताने करावता ए स्वयम रामानन स्वामी ने अंदर प्रगट छे एम मानी ने रामानन स्वामी ने बगवानु स्वरुप मानी ने बदा एमना आसरे रहता एमाई मुक्तानन स्वामी ने परवद भयमनी गुरु निष्टा गजब नियती मुक्तानन स्वामी ने पर्वत भयमने एवो निर्दार के कदाज कोई हत़डी निंदर राधा कृष्ण बतावे तोई रामानन स्वामी सिवा बीजो कोई भगवान ने आवे अमनी गूरु निष्ठाने इतला मातेज अईया स्वामी ये लख्यू के रामानन स्वामी ने मड़ी जमनी देहे दसा टड़ी देहे दसा टाडवी केता मुक्त पनू लावू अनपची आगरपन स्वामी लख्यू के प्रभू प्रगटनी मुर्ती तेथी नरहती वेगडी वृत्ती जे महराजे वच्नामृत प्रत्थम ना पहला नियंदर अखन वृत्ती निवात करी के भगवानना स्वरुप माय विरिते पोताना मननी वृत्ती अखन रेवी एतो कठन मा कठन साधन छेन एथी मोटी कोई प्रापती न थी आम जे सवथी मुटा मा मुटी प्राप्ती छे ए पर्वत भाईने पोताना गुरु रामानन स्वामिना कुरुपा थी के राजी पाथी मड़ी एम आपनने पन जो महराजनी मुर्ती निंदर आपड़ी वृत्ती राखवी होय तो आ सरण अने सिदो सवथी सहलो उपाई छे महराज कठन मा कठन सादन कीदू के सवथी कठन छे कठन इतला माटे छे के नो रस्तो बधाने मड़तो नथी कोईने आप वच्नाम रधवाँ चे अने लगनी लागे के मारे बगवानना स्व़रूप मा अखन वृत्ती राखवी छे अने महराजनू कोई स्व़रूप लेन ब्यासी जाए यहना थी कई अखन वृत्ती ना रे हा एना थी बिजू कदा थोड़ो समय पुर्तू बिजे थी वृत्ती टूटी ने बगवानना स्वरूप मा रे पन लाम्ब समय सुधितो नाज रे कारण के जीवनी अंदर बिजा घना बदा स्वबाओ घना बदा दोसो घनूबदू पडिव छे पन जारे कोई सदगूरू मडे औने सदगूरू के एम करे तो एना स्वबाओ टडे औने सदगूरूनो जेम जेम राजिपो थतो जाए तेम तेम सदगूरूनी कुरूपा थी भगवानना स्वरूप मा ममुक्सों नी अखन वृत्ती रहती जाए एम या परवद भय एमने पन पोता नी देह दसा बुल्या अने बगवान ना स्वरुप में आखन वृत्ती रहती थै ए रामानन स्वामी नी कृपा थी एमने आवीस्ती थी मेडवी हती अने पच्छी स्वामी ने जे परचो लखो छे स्वामी लखे छे तोय उपजो एम विचार के वो हसे नूसी ह अवतार परवद भय ने महराद ना स्वरुप में आखन वृत्ती रहती अने पोते खेती नू काम करता एक दिवस परवद भय ने वो विचार आवे हो के सत्संग में जे च्वावी सवतारो नी वात थाई छे के महराज ना स्वरुप में थी बद्याई 24 अवतारो ये जुदा जुदा आवतारो महराज धर्याने जुदू जुदू कारिया करियो तो ये बद्याई अवतारो के वो हसे एम आई एमने विचार आवे हो के नूसी हवतार के वो हसे कारण के अड़्धू रूप सीह नू ने अड़्धू रूप मानस नू ये ले आवो अवतार ये के वो हसे के वो देखा तो हसे ये वो विचार आवेव अने भगवानना स्वरुप मा अखन वृत्ती राखता था हतु अंतर ये विचार समेत गया क्रुशी करवाने खेत अने आवेव विचार सहीद ये जर खेति नू काम करवा खेतर मा गया पन हैम नी वृत्ती तो एक महराज ने अंदर अती आ विचार में एक वखता आविए के नुसी अउतार के वह से पन नुसी अउतार ना रूप मा क्याना विचार में एमने वृत्ती सतत नो थी एमने वृत्ती तो भगवान ना स्वरूप मा हती राखी वृति प्रभुमा एकतार स्वामी सह जानन्द मोजार जोई महराज स्रीनी मूरती सुख सागर सुन्दर अती कि महराजना स्वरुपनेंदर वृति राखी ने खेती नुकाम करता कहता कोई पन आ लोक नुकाम करता करता पन परवत भàiने महराजनी मूरती मा वृति राखवान अब्भ्यास हतो अने आप बदो ही अभ्यास कईए के वी एमनी सहज प्रकृती कईए ए बदो ही रामानन स्वामीनी कुर्पा थी एमने मेड़ वितो एना माटे एमने बीजा कोई सहाधनों करया नो था के जेथी करेन आप भगवाननी मुर्ती ने अंदर वृत्ती रे अखन महराज साम्र्या करे एना माटे एमने बीजा कोई सहाधनों करया नो था एमने एक सद्गुरु ने अनुवृत्ती राखी थी एक सद्गुरु ने मन कर्म वचे ने सेव्या था एना कारणे रामानन स्वामीनो राजी पोयमने मडेओ औने रामानन स्वामीना राजी पाने कारणेज पर्वतबहीनी आविस्ती ती अती के कोई पन काम करता होई खेतीनु काम करता तो ये भगवान मा वृत्ती रहती एम आपने पन जो भगवान ना स्वरुप मा वृत्ती राखवी होई तो एनो आ सरड मा सरड उपाई छे के सद्गुरुनी अनुवृत्ती मा रहे तो आटोमेटिक भगवान ना स्वरुप मा वृत्ती रहे अने महरात पन वचना मुरुत मा के छे के जे मोटा पूरुष्णी आग्नियामा अनुवृत्ति मा रहे छे ये ज आत्मा सत्ता रूपे वर्तियों छे जे मैं यहां स्वामी लख्यून के रामान निन स्वामी ने मडी ने पर्वत्बैनी देह दसा टड़ी यहां आपड़ो देहात मा भाव ये बदुई जो टाड़ू होई औने आत्मा सत्ता रूपे रेवू होई तो महराज वच्णा मृत्मा के चे के मोटा नी अनुवृत्ति मा के आग्नियामा रहे ये ये जे आपड़ा माटे आत्मा सत्ता रूपे वर्त्वा बराबर छे पच्छी तो पर्वत भाई ने महराज ना स्वरुप मा वृत्ती रह अने वृत्ती रहता रहता पच्छी जोयू तेने आस पास दीठो अती अती परकास ये भगवान नी मूर्ती ना दर्शन खेती नू काम करता करता है भगवान नी मूर्ती नू चिंतवन करता था अने एटले एमने आकास नेंदर प्रकास प्रकास देखायो अने एना मध्य माहराजनी मुर्ती एमने दर्संथ है एमने माहराजनी अती मनोहर मुर्ती ना एमने दर्संथ है अने पछी ए मुर्ती नेंदर थी 38 तेज पेलातो निकडिव तेज ना मध्यज महराज ने मुर्टी हती तेम छताई, फर ये महराज ने मुर्टी मा थी तेज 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 निकडिव, आजवाज बदे तेज तेज छवाई। अन्य प्रकाश नें अंदर पर्वत बहिए ने चौवीषे अवतार ना दर्शन थाया बदार ये चौवीषे जुदा जुदा आउतारो ना दर्शन पर्वत बहिए ने थाया मच कच वारानुशिंग वामन परसुराम राम कृष्ण बूद गलकी अब धाय आउतारो एमना दर्शन पर्वत बैने महरादना स्वरूप माथी बदाई एक पचेक निकडता हो एवा दर्शन थाया अने महरादना स्वरूप माथी जे तेज निकड़िये बदाई तेज नियंदरा अवतारो एक पचेक बदा गोठवाई गे येवा दर्शन पर्वत बहेने थाया अने पछी पर्वत बहेने तो आ दर्शन करने अती आनंद आवेो येमने तो मात्र नुसी अउतार जोवाने इच्छा आती पन भगवाने येमने बदा है अउतारो ना दर्शन करावे कारण के भगवाननी मुर्ती ऑ तो चिन्ता मनी तुल्य छे, औने भगवानना दर्सन करता करता जे जय पदार्त ने के भगवान अर धोडार्थ, बदू भगवान ते आपे खे महराज वच्णामरूतमा पन के खे, के भगवाननो भग्ट मांसी पुझा करता करता I के भगवान ने परत्यक्त पुजा करता-करता जे कोई बीजयपदार्थ नी इच्छा राखे ऎने बीज जे कई येनुं मन बीजि कोई जगे होई तो भगवान एने पोताना धहमा ये बधाय पदार्थ हो एन आपे छे केता कोई जगत नी वासना ने पन भगवान सबंदी जे जे होई ए भगवान एनी पूरी करे छे एम अईया पर्वत भाई ने एक नुसी रूप जुवानी इच्छाती महराज अंतर्यामी रूपे महराज तो सत्तत एमना मन ने वृत्ति ने आगड़ जता एटले महराज एमने बदाय रूपो ना दर्शन कराव्या अने पच्छी पर्वत भाई महराज ने प्रार्थना करी है ये हर ख मुख बोले वानी दीदा दर्शन नाथ दया आनी महराज ने प्रार्थना करे चे पर्वत भाई के महराज तमे बहुत दया करी ने मने दर्शन दीदा ये हाज जोडी ने अती आनन थी गदगद कंड थे ने पर्वत भाई महराज ने प्रार्थना करे चे महराज तमे केटली दया करी महराज पर अने एम करता करता अती प्रेम थी महराज ने पगे लागया अने च्वावी से उतार ना रूपो बदाई वाराफरती भरी वार सांते थी जोया करांके परवत भाई ने तो भले च्वावी से उतार ना रूपो देखाया पन एमनी वृत्ती तो महराज ना स्वरूप मां जहती एमना माटे तो बिजा बदाई गउन अता आने महराज अधिक हता पछी बदाई रूपों ने आविरते जोया आने फरी महराज बिजु अहिस्वरे बतायों के बदाई 24-24 अउतारो जे जुदा जुदा पोताना स्वरूप माथी बायर काड़या ता ये बदाई स्वरूपों ने पोताना स्वरूप मा लिन करया निस्कुणान स्वामिने आ परचो लखो तो कारण के बिजा बदा अईस्वर्यों के बिजा बदा कैक अनाज ना खुटुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ पर्चो लख्यो छे पर्ची प्रगट प्रभूनु जे रूप तेमा समाना सर्वे स्वरूप ते रूप रहिव रदा मुझार देखे अंतर बीतर बहार पर्वत भाई ने आज जे महराज जे रूप दर्शन आपया एज महराज नू स्वरूप खाली रदाई मा रिव बीजय 24 उतार दर्शन करया जोया खरा पने एकके रूप पर्वत भाई ना रदाई मा आविव नई अने पच्छी पर्वत भाई जे जे इच्छे जे जे चिन्तवे एब दुई एम थवा लागिव करने के भगवान नू स्वरूप एम ना रदाई मा हतू पच्छी प्रसंग एवो छे के पर्वत भाई ना परचो थायो पच्छी पर्वत भाई एक समय घटडा माहराणा दर्शन गया त्या माहराणा दर्शन करया सभामा एक उख़त माहराज ने प्रश्न पूछे कि महाराज मैं तो खाली नुसी रूप जुवानी इच्छा करी थी तो मैंने 24 रूप के हम बतावे इल्ले महाराज हमने की दू के परवत भाई तमें नुसी रूप जुवानी इच्छा करी अन्य जो फक्त तमने नुसी रूपज बतावाथ तो तमने तरद बीजो संकल्प थाथ कि बीजा बदा 24 अउतार ना रूपो केवा हसे इटले में तमने 24 रूपो बतावया पछी परवत भाई बीजो प्रश्ण पूछो कि महराज आ 24 रूप तो में तमारा अंदर थी नी करता ने तमारा मा लीन था तावा दर्शन करया बदाई ना एक एक ना रूपो में जोया अन्य बदाई तमारी अंदर पाछा लीन थिया इले महराज मने एक संसाई छे के आ बद्धाय अवतारों अने तमारू स्वरूप अवतारी स्वरूप ये बेने मारे क्यों समझू ये बे एकत समझू के क्यों समझू त्यारे महराज स्वयम पर्वत भाईने वाद करी के हुँ तो ये बद्धाय अवतारों नो कारण ये बधायनो अवतारी एवो पूर्णपूर्शो तम छू, माटे मने तमे सर्वो परी जानो, आवी वात पर्वत भाईने महराजे स्वयम करी। अने अचीन त्यानन वर्णिये, गुनाजी तानन स्वामी नी प्रेड़ना थी जे करेलो ग्रंथ हरीला कल्प तरू, एमा स्वामी आवात लखी छे। अन्य पची तो पर्वत भाईने आवी स्थीती थई अने महराजनू रूप हमना रदेइमा रयु अने पची जेम चिन्तामनी होई कने जे चाय थाई ते हतने जेम चिन्तामनी कोई नी पासे होई अने जे जे वस्तु चिन्तवे बदी वस्तु एने तरत पराप्त थाई एम बगवाननी मुर्ती रूपी चिन्तामनी परवत्भाईना रदेने अंदर रई एना कारणे जे जे चिन्तवे जेम इच्छे बदुई एमनु एम थवा लाग्यू अन्य आ लोग पर लोग जे आ इच्छा करे त्यां बधाए परोदभाई नी गती थाई गई क्यारेक वैकूंट लोग जोए क्यारेक गोलोग जोए क्यारेक स्वेद्दीब जोए आ बदुई परोदभाई माटे सहज थाई ग्यू जेम आपड़े कोई प्रदेश निंदर जे आजे आ धाम्मा गया काल बिजा धाम्मा लोया धाम्मा दर्शन करे वड़ताल धामा दर्श करे आवी एमनी निरावन ध्रश्टी थे गई आवी रीते तो पर्वत बैने अगनीत परचाओ थवा लागया अने स्वामी केचे आतो परचो कहों में एक इवा बीजा थाया छे अनेक पर्वत भैने तावा अनेक पर्चाओ थाया छे पन स्वामी कैचे का आ मारे सर्वोपरी महराज ने बता वादा सर्वोपरी नो पर्चो लखो तो महराज ने अवतार ने अवतारी वच्चे नो भेद मारे बदायने जनावो तो इतला माटे आ पर्चो में लख्यो छे ने तो पर्वत भैने तो भीजा आनेक पर्चा थाया छे पर्वत भैने भीजा आनेक पर्चा थाया छे हम कईने स्वामे या टुकमा वात लखी छे पन पर्वत भैने जिवन जुई है तो भीजा घना घना पर्चाओ एमना जीवन माँ जो आमडे, केवा परचाओ, आवा मातर नहीं के दिब्यों महाराइद दर्सना प्या होई, परण एकोख़त परवद भै महाराद न दर्सने गरेडा आवया, और एमने एम के महाराद न दर्सन मने नित्य थसे, अने महराच ने संतों निकथावारतानों लाब मडसे एम समझेन परवत भाई घना समय सुधिन त्या घरडा मा रोखाया अईया महराच ना दर्सों ने आवे महराच ने एम के बदा हरी बक्तों बहगा के लाड़ूबा जीवबाने त्या परवद भाई ठाकोड जमाडता आसे अने लाड़ू बाज जीवबा ने इबदाने एम के परवद भाई तो रोज महाराणा दर्सों ने जाई इचे ले ब्रहमचारी अमने थाड़ापता आसे इर ले महाराणी प्रसादी जमता आसे इतले महराज हैमने कोई दियस पूछिऊ नहीं अने लाड़ुबा जिवबा के बीजाः दादा खाचारादिक भक्तों कोई पूछिऊ नहीं के परवद भै तमे ठाकोर जी किया जमाड़ो छे वो कोई काई पूछिऊ नहीं अने एम करता करता अठ्वाडियू निकडि गियू तो ऐ पर्वदबाई नित्य महरार ना दर्शन करता महरार नी वातों सामबड़ता महरार नो रूप पोतान रदैमा धारता आम करता करता आठवाडी विती गियो पच्छी महरात अंतर्यामी रूपे बदुई जानता पन एक दिवस सभामा महराज परोधबय ने पूछु के परोधबय तमें आठला दिवस अहियां रोका है तो तमें क्यां ठाकोर जमाड़ो छो इतले पची परोधबय किदू के महराज साचु कव तो तमारी मूर्ती नो पोजन जमू छो तमारी मूर्ती ने इंदर थी मने बदुई मड़ी रे छे तमारा मूर्ती ना दर्शन करिन मने अनाज पाने नी जरूर पड़ती न थी आपन एक मूटो परचो छे कारण के आ कई नानी का स्थिती न थी आत गनी मूटी स्थिती केवाay के एक महराज नी मूर्ती जमूने रेवू अनाजनी के बिजु काई जम्वानी इच्छाना थवी के जरूरे ना पड़वी औन एक भगवाननी मुर्तिना दर्शन्थी त्रोप्ति थई जवी एद किटली मोटी बात के बाई आवा आवा परचा महराज पर्वतबह ने गना गना पूर्या छे पन आगर स्वामी लख्यू एम महराज तो पर्वतबह ने पची थी मड़या पनते पेला रामानन स्वामी ने मडी ने एमने आवी स्थीती केडवेली हती औन इटला माटे एमने महराज ने अंदर महराज मडता महराज ने मुर्ती मा आवँ अस आदारान हेत थयू औने महराज ने मुर्ती मा अखन रुत्ती पन रेवा लागी ये बद्वी सद्गुरुनी कृपा थी थयू सद्गुरुनी कृपा वगर आत्यात्मी जगत निंदर कोईने काई मडतू नथी अने आटलू बेदू होवा छताई पर्वत भाई ने क्यारे एवु अभिमान आवियो न थी के वह तो आटलू करी सकूँ छू के मने महराज नी मुर्ती अखन देखाई छे के जो लेस मात्रपन आवु अभिमान आवे तो महराज एना थी तरत विगडा थाई जे महराज के छे के एमने भक्तिनो पन अहंकार ना गमे तो आप पर्वत भाई ने ओ क्यारे अहंकार आवे नैए तो जो एवु थाई तो पर्वत भाई ना रददाई मां थी पर्वत भाई नी पासे थी महराज तरत अदूर ज़ता रे पर्वत्बायनों दिक्रों एक दिवस बदाय तीर्थो ना दर्शन करवा चतो अन्य बदा तीर्थो पर्वत्बायना दर्शन करवा आवता ए प्रसंग पन आपड़े घनिवार कथा मा सांपड़े हो छे आवी अलोकिक सिती पर्वत भायनी थाएली ये अमना सद्गुरु रामान स्वामी नी सेवाय करेने रामान स्वामी नो राजी पो मेड़व तेना थी थाएली हती आजे आपड़े पन सत्संग नेंदर जे काई सुखनू भवता होई है कि आपड़े सत्संग नेंदर कोई मोटा करता होई, मोटा मानता होई कि कोई गमेते हुँ आपड़े मान सन्मान आपता होई ये बदुई आपड़े जे जे काई मेडवी है बद्वी मोटा पूरुष्ण नी आपनने मड़ेला सद्गूरु एनी कृपा थी छे एनी द्रश्टिये करेने छे एम जो आपड़े अखंड विचार राखे तो एज सद्गूरुनी कृपा थी एक दिवस आपन पन महराज अखंड आपनने सूख आपे आपड़े मुमुक्सु ए बदाए नित्य एक वात नो विचार राखो के हुँ सत्संग निंदर जे काई छू आज मने महराज नी मुर्तिनु जेटलू काई सूख आवे छे क्यों बगवान ना स्वरूप ने थोड़ू गनुई जे लेस मातर समझी सक्यो छू क्या सत्संग निंदर सास्त्र ने कई वाची सकू छू के कई पन उँआ आध्यात्मिक जगत मा छू ए बदुई महरा सद्गूरुने लईने छू मुक्तानन स्वामी केवा मोटा सद्गूरु केटला मोटा आपड़ बदाय आजे मानिये के मुक्त अक्सर दमना अना दी मुक्त ने बदुव करिये पन स्वामी पोताना जीवन थिया पनने सिखवाड़िए के मुक्तानन स्वामी पोते पन रामानन स्वामी कोपिन नो आडबंध एनो टुकडो पोतानी पूजामा राखता केम स्वामी ने तो महराज मड़या स्वामी ने एम थाई कि उँँ आजे जे काये छू बदोई रामानन स्वामी मारा गूरू एनी कृपाये करे ने छू इतला माटे मुक्तानन स्वामी ए राखता पछी बीजा सहतु ने अनसम्जन ने जोई स्वामी है कि अनकाराने बीजाने अनसम्जन थाई छे त्यारे स्व आमी आओ चरित्र कर्यू के पोते पोताना गुरुनों स्मृत्ी माटे कैक नानी वस्तु राखी। जेने कारणे जीवनमा गमे तेटली मोटप आवे मान आवे तेम छता। क्यारे यह उनाथшь है किया बधु मारी लाइकाते करने चे के मारी आवड़ाते करने चे के मारी बुध्धिय करने चे पन यह वो सतत अनू संदे मेरे के जे कई छे ते बधु मारा सद्गुरुनी कृपानू छे यह मैं यहां स्वामी पर्वत भेना परचा लखे छे अन्य बीजो परचों यहां स्वामी लखे छे वड़ी वात बीजी एक कहू छेतो अपार पार केम लहू बगत एक अनूपम जानो नाम मुडजी जाती लुवानो मुडजी लुवानानी स्वामी यहां कथा लखे छे हतो जन्मांतरे जीव सारो सत्य धर्म लागतो ते सारो पची जन्मदार्यो एने ज्यारे मड़यो कू संगन रहो मड़यो कू संगन रहो एवो त्यारे एक वखत रूसी ना आस्रम मा जाई छे एमना दर्सन करवा एमने सामड़े लुके रूसी बव तपस वीचन रोज यगना आधिक करे छे अने बहु मोटा छे माटे एमना दर्सन करवा माटे गई लाकारन के विच्णू सर्मा भुमुक्सु मोटा एटले सद्गुरुने सोधवा माटे बदे फरेया करता अने आ रूसी ना मोटा जाने रूसी ना अश्रम मावे अपं ते समय ते रूसी भगवान नो यगन करता हाता अने आ विच्णू सर्मा पोते पन बहु विद्वान अता सास्त्र मां थी हमने यह जाने लू कि जयरे कोई यगन आदिक नू काम करता होई एक रिया मा प्रवर्थ हो तो ते समय दूर बेसु दूर थी दर्शन करवा पन समीप मां जयन हमने पगे लागू नहीं यह सास्त्र निंदर यहमने जाने लू एटला माटे दूर बेठा अने दूर थी दर्शन करे पन पगे लागया नहीं अने रूसी ने आबाजू यगन पूरो थायो ले रूसी ने क्रोध आवेो क्या ब्राह्मन छे यहां आवेया छे अने मने पगे लागया अगर क्या मैं यहां बेठा अने इटले इमने क्रोध माने क्रोध मा शाप आपयो कि तमे ब्राह्मन छो तमारी विद्ध्य करने तमे उन्मत है लागो छो तमने तमारी विद्यानों अभिमान लागेच माटे, तमने पुरुध्य उपर वैश्य कूड माँ जन्म धारन करो, अने त्या दूखने पामो, आवे रिते रुसी ये साप आपे अने विश्णू सर्मा, पची विश्णू सर्मा पोते पने वा विद्वान ता अने समर्त ता एमने भगवान इच्छा जानी, अने रुसी ने बेहाज जोड़ी ने प्रणाम करया, अने माफी मागिया ने विननती करी, के तमें जे वात करी बदी बराबर छे, पन मने एमा तू के सास्त्र मावू विधान छे, के जयारे कोई यगना आदिक करतू है, त्यारे तेमने प अगे लागयो नथी, माटे तेम छताई जो मारो अप्राध्वय तो तमे मने क्षमा करो, आउ प्राठना करी, त्यारे रुसी ने पन थायू के ना खरेकर मारी बूल छे, ब्राह्मन तो साचा छे, तेम छताई पछी रुसी आसिर अदापया, के तमे वैश्यकुड माँ तमने त्या थसे, आवी बात करी, आवा आसिर अदापया, पछी जन्मान तरे, आव विश्णु सर्माता ये जा मुर्जी लुवाना रुपे, जन्मधारन करेू, अने पछी जन्मधार्यो, अने पछी तो कुसंग मडेू, अने चोर नो संग थयो, अने चोर नी टोडिनी अने अंदर पोते मोडी, केता पोते आगेवान थया, अने चोर ना सर्दार थया, अने पछी एमने वी टेव पड़ी के कोईपन जिग्याए, कईपन सारु जोवे, अने एमना मनमा आवी जाए, इल्ले वस्तुने तियां थी चोरी लेवानी, आविरी ते घनु बदु पर् जगत मा सहू, फर ए हरवा वस्तु हम्मे स्तेने अर्थे जाई देशो देश, गना बदा देशो देश निंदर फरी ने चोरी नुच काम करता, एवा मूर जी लुआना, पन एक दिवस महराद ना दर्सन थया, महराद ना दर्सन पन एने एवी रिते थया, के एनने जानु क बगवान स्वामी ना रहें छे, बव बदा हरी भक्त एमना छे, एमना माटे बदा घरेना बदू लावे छे, एमने अर्पन करे छे, माटे एमने पासे घणू बदू सुवर ना अभू सनोन बदू छे, औने ए चोर्वा माटे मूर जी लुआना आवी खबर पड़ता, मू एमने काई भगवान चे ऊव भाह तोने पन महराज ना दर्शन थाया, अने पला रुसी ना आसिरवा धता के तंवने प्रगड भगवान ना दर्शन थासे ने भगवान ना दर्शन करने तंवा अत्यान सूख ने पावशो एम महराजना दर्शन थता पच्छी एमने धाई धारना ने बुलियो तन पोता नी देहनु भान बुलियो न त्यास महराज समाधी करावी अने समाधी ने अंदर गना बदा लोकों ना महराज दर्शन कराया गोलोक वेकोंट स्वेति बादिक बदा लोकों ना दर्शन कराया collection अने स्वार्ग माध कैलास माध वेकोंट गोलोक बदी जगे एमनी गती थई केता ने तो महराज बदा धामोंना दर्शन करावیا ननदे अक्सर धामना दर्शन करावया आणने महराज पच्छी एमने काथा घनी लामबी छे के महराज पचली आमने शत्संग मांका मां रेवा की दू माँने के दू मोध मांने तमारो आशरीत करो इमेरा चीlagen के मूझspl दोा टमारो चोरी नों अंग नुवा एक तमारो व्रत्मां मां रेसे नहीं अने पच्छी जारे तमने लागे त्यारे हमने के जो तो पच्छी को भॉंगोन हें जारे जो तमये ले किसी दी ले जाता हो तो तम्य भगवान ना गुना के जाता हुआ बिलो भगत ने तो चोरेर नो सभभा अँनिया और सोना ना घरना जो ए भीग्त के अने जैराचने जारे जैरे जोईसाम पास हमना तुमारत मरते हया हुना और या हाद करें निख्वान acid गना दिवसो ग्यान पचे एमने वृत्ती तो त्यां जहती ले महाराद नी पासे दरज्जा ले इने त्यां सिधा एक गा में गया अने ये जे सोनानों डबरो इस्तिरी भक्तों जा चूला ने अंदर खाड़ो करें डाटियो तो ये बदू जानियो महाराद ना पेलिश्तिरी भक्तों ने के भगत थो महाराद में समी के पैड़ देला महाराद ना घंता होए जानता होए अने इसम hustle करें भगत अने पच्छी रात्रे डबरो लेन सवार्थता तो गायब थाई गया पगत एम एमनो चोरी नो जे स्वभावतो एमने मुक्यों नहीं अने महराज पच्छी एमने त्या रस्तानिंद दर्शन आपया अने महराजे डबरोन बदू लिदून बदू माफी मगाईन बदू करियू पच्छी महराजनी कृपा थी मुर्जी लुआना महराजना खरेखरा भक्त थाया अने पच्छी महराज एमने निरावरन द्रश्टी करावी अने सामर थिया पीते थी एमने जहरे इच्छा थाई त्यारे आलोग परलोग बदी जगियाई गती करी सकता समाधी ने अंदर एमा समाधी करे ने महाराण अक्सर धामा जटाने महाराण दर्सन त्यां करता तेमा एक वखत आवेरी ते समाधिकर ने कैलास ने अंदर थी पसार थया अने ते समय सीव जी कैलास महाजर नो था अने बीजा बदा सीव जी ना जे गण ए बदा हता इमने जो इने मुड जी भगत ने दया आवी क्या बदा है यहां छे जो एपन महाराणनु बजण करें महाराणना आसरी थाई तो महाराणना अक्सर दामनु दिविय सुख भोगवे इतले बदा हैंनु उपदे सापें क्या यहां सीव जी तो तमग उन्ना देऊ छे इतले जो इयां तमे एमनु बजण करसो एमना आश्रे यहां पड़ी रेशो एना थी कही तमारी मुक्ति थवानी नथी माटे तमे पूर्ण पुर्शो तमनारेन बगवान स्वामी नारेन जेत्यार पुर्थिय उपर प्रगट छे एमनू भजन करसो तो तमे एमना दीविय अक्सर दामना सूखने पामसो मुट जी लूवाना त्यान थी महारना दर्शन करओ अक्सर दामना जता आरे पचि ज़यर에 स्रेवी फरी कैली आस मा आवया त्यारे एमना गनोय ने स्रेवी ने वात करई कुई भगवान नो भगत आवे तोन आवी बहती बातों करतो तो तम्हार विश्क है कि तम हमें तमक्मुणा देक आयो शेम लुक्ष, ओन्हें हम ठीकल्म नआ थाई अने रोकी ने वात करी अने थोड़ी कवार के तारह यहां रोकाऊ जबड़ से आऊ तम्हें महारावी से क्या हम तम्हें बोले आना गणू गणू जगड़ो थायो पच्छी माण माण मुर्जी लुपानाए, एमना थी थोड़ीक वर जे हैंने रोकावाताई रोक आने पच्छी माण माण ते हाथ्यां छूटे आ अने पछी महराज पास आवें पूचुओ के आजे तमने वार केम लागी समाधी मा तमने पहला तो दर्साने पहला आवी ज़ता आवे केम वार लागाडी मुड़ जी लुवा ना ये महराज ने प्राठना करी कि महराज मने रस्तानी अंदर सीवजी मड़े छे अने ये मने रोकी राखे छे ये मने कहे छे किमू ताने इथी जावा नहीं देवा अगड़ भले तना वुतावड होई पच्छी महराजे मूर्जी लुवानाने कीदू क्यावे तमें ज्यारे सीवजी मड़े त्यारे महरा स्वरूपने संभार जो तमने बोड आवसे अने तमें एकपन पोड वदारे त्यां रोकासो नहीं सिधा महराज दर्शन माटे सिधा आवजो अवी बात करी अने पच्छी सांभडी ने मूर्जी बगत चाल्या फरी समादिने इंदर सीवजी मड़े ने सीवजी जाल्या के क्यां उतावड आजाव छो यहां रोको त्यारे मूर्जी लुवाना के चे पेला विननती कर चे हाथ जोडिने के महराज तमे मने रिवादो मने जवादो महरे महराज ना दर्सने जवजे उँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ थोड़ीक वार समय बगाडे छेरले मुर्जी लुवानाने पन क्रूद आवेव एने महरार नी मुर्थी संबारी न कीदू कि मने जवादो नईतो हुँ आजे तमारी जटा आजे छे एने चूंतीस एम बनने जन पेला तो वाद करता करता एक बीजा साथे जगडे छे सिव जी अने मुर्जी लुवाना भगवाना भक्त बे जन आविर्थे जगडे छेने पछी बोलता बोलता बनने युदनी अंदर आवी जाई छे बनने एक बीजा ने बाथो बाथ आवी ने एक बीजा पर प्रहार करे छे अने बे एटला बढ़िया कि कोई कोई ने नमी देया महतू ने पच्छी मूर्जी ए बगवानना स्वरुपनू चिंत्वन करियू अने महरादना स्वरुपनु चिंत्वन करून महरादने प्राठना करी अने महरादने संबारी ने सिवजी ने उपाडी ने पछाड आ अने इनो मोटो कड़ा को थयो तेछे स्वर्ग लोक सुधी ने कड़ा को संबड़ाय पचिसीव जी इने थो ख्याल आवेव एओ क्या तो बगवान ना भक्त पुर्ण पुर्सतम नारेन बगवान स्वामिनारेन ना भक्त हुए तो जामर्थी हुए एले मुर्जी बगतने माफी मागी औने विननती करे छो के तमे भगवान स्वामिनाराण ना भगत छो एले मुर्जी लुआना किदु हाँ हुँ भगवान स्वामिनाराण ना भगत छो अने सीवजी कीदू एटले तमे मने जिती सको छने तो हुँ काड नोई काड एने कोई जितवाने समर्थ नथी एनी सामे उभूर्यवाप माटे पन कोई समर्थ नथी आवी बात करे छे अने सीवजी स्वयम महरादना गून गाई छे के तो पुर्ण पुर्सोतम नाराइं छे हुँ नित्ति एमनु ध्यान करू छोई बदी वातो मुर्जी लुआना ने करे छे मुर्जी लुआना जेरे समाधी माथी परत आवे छे त्यारे सभामा बदी आ वात करे छे अने बदाई भक्तों ने पन महरादनो आवो अलोकिक परचो के महराद तो सर्वा अवतार ना अवतारी छे भोव ब्रमादिक देव पन एमनु नित्तिय ध्यान करे छे अने एमनो भक्त एवो उँ एनी अंदर जो आटली सामर्थी होई तो स्वयम पूर्षो तम नारे एमा केटली सामर्थी हसे आवी बदी वात महरादना प्रतापनी महरादनी मोटपनी मुर्जी लुआना बदाई भक्तों ने जनावे छे आम महराजे यहां मुर्जी लुआना ने परचो पूर्यो के एक चोर हतो चोर माथी महराजे एने समाधी वाड़ो करे अने समाधी मापन पोतानी एटली सामर्थी आपी के सीवी जी जे काड़नाई काड़ केवाई एने पन जीती ने महराज सुधी पहुची सके एवी सामर्थी महराजे पोताना एक भक्तन आपी अन्य निस्कुडानन स्वामे या बेपड़ चा लख्या एनी पाच्छनू कारण पन एकच छे के निस्कुडानन स्वामे ने एक वस्तू आपड़ा रदेनेंदर ध्रण करावी चे के पगवान स्वामी ना रहीं छे एस सर्वो परी चे सर्वो अवतार ना उतारी चे बीजा बदाई जे 24 अवतारो चेहमा थी प्रगट थाई चेने अवा पाच अलीन थाई चे आवी सामर थी महराज मा चे अने भोब्रमादीक बीजा जे देवो चे ये बदाई महराज निस्तूती करे चे महराज नू ध्यान करे चे अने ना करता है गुनादी तानिन स्वामी क्ये के बीजा आउतारो करता है आज ना हरिदबगगत ना दिकरा छे ए महान छे ए वाद पन ये निस्कूडान स्वामी बतावी के मुर्जी लुवाना के जे सिवजय ने युदिनिंदर जीत्या अने अमने पचाडी ने बगवाना दर्साने पोँच्या अवी महराजना अलोकिक सामड़ती निवात निश्कुडानन स्वामी ए करी चैती स्रीमद एकांतिक धर्मप्रवर्तक स्री सहजानन स्वामी शिश्या निश्कुडानन मुने विर्चिते भक्ताच इन्दामनी मद्य स्री जी महराज पर्वदबाय था मुर्जी ने परचापूर्या अनामे 128 सम प्रक्रान थायू स्री गनश्याम महराज